बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए hari mirch ki chutney एक स्पेशल तरीके से लेके आया हूँ। इसमें हम एक स्पेशल फ्लेवर ऐड करेंगे जिससे इसका टेस्ट 10 20 30 गुना बढ़ जाएगा और आपको मज़ा आ जाएगा। Recipe बहुत ही आसान है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले इमली लेंगे हम 2 चम्मच भर कर और इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। इस Recipe में हम इमली का पल्प यूज़ करने लगे हैं। चलें जी, अब हम इसको सेपरेट कर देंगे ताकि ये जल्दी से इसमें मिक्स हो जाए। इसको अब हम रख देंगे साइड पे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी बारीक लंबी वाली हरी मिर्चें लेंगे और इनके हेड्स को रिमूव कर देंगे। जो ग्रीन मिर्च होती है ना, इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है और विटामिन सी का मतलब होता है खूबसूरत वाइट कलर की स्किन और घने बाल। तो इस चीज़ को आप इस्तेमाल में ज़रूर रखा करें। 8 से 10 हरी मिर्चें ले लेंगे बड़े वाली और इसको हम इस तरह से काट लेंगे और कोशिश किया करें कि इसके जो बीज होते हैं वो ज़ाया ना करें, ठीक है, उनको भी आपने यूज़ करना होता है। चलें जी, इसको करते हैं साइड पे। अगली चीज़ हमारे पास है प्याज। 2 मीडियम साइज़ के या 2 बड़े प्याज हम ले लेंगे और ये है एक मुट्ठी हमारे पास हरा धनिया, जिसको मैंने अच्छे से धो के उसके बाद इसको काट लिया है। ठीक हो गया, इसको भी साइड पे करते हैं। अब यहाँ पे इमली का पल्प सेपरेट करने का जो आसान तरीका है वो ये कि आप इसको अच्छे से हाथों से इस तरह से मसलें और जो इसके सीड्स होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं, पल्प होता है वो अलग हो जाता है। मैं आपको बताऊं, इमली भी जो है ये स्टमक के लिए बहुत अच्छी होती है, तो इसका भी आप इस्तेमाल रखा करें। चलें जी, बाद में सीड्स को अच्छे से इस तरह से हम स्क्वीज़ करेंगे और ये सारा इसका जो पल्प है निकल जाएगा। अब ये पल्प हम यूज़ कर लेंगे। खूबसूरत सा ब्लेंडर का एक जग लेके, क्योंकि ये हर घर में मौजूद होता है, इसके अंदर सबसे पहले इन हरी मिर्चों को, यानी कि विटामिन सी का समुंदर, इसको ऐड कर देंगे। और वही बात, हरी मिर्च का जो बीज होता है उसको आप ज़ाया मत किया करें, ये बहुत ही हेल्थ बेनिफिशियल होता है स्टमक के लिए। ठीक हो गया। अब यहाँ पे है हमारे पास प्याज, 2 प्याज मीडियम साइज़ के काट लिए मैंने, और ये है हमारे पास हरा धनिया जिसको हमने अभी काटा था। एक दो चीज़ें इसमें और जाएंगी इनके अलावा, तो ये भी हो गया। अब है हमारे पास इमली का पल्प, जो इस Recipe को बहुत ही स्पेशल और खट्टा मीठा सा फ्लेवर देगा। चलें जी, 4 से 5 जबे लहसुन के जाएंगे। इसी दौरान अगर आप चैनल पे नए हैं जनाब तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें इनाम होता है। हाफ टी स्पून नमक काफ़ी होगा, 1 टीस्पून इसके अंदर। अब हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और इमली के पानी के अंदर जब पुदीना और हरी मिर्चें मिक्स होंगी तो यकीन करें एक ऐसा फ्लेवर आपको मिलेगा कि आप हैरान रह जाएंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में, हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ग्रीन chutney, hari mirch ki chutney, ग्रीन चिल्ली की chutney, आ, सॉस, खट्टा मीठा सॉस और शानदार हमारे पास साइड डिश जो है वो तैयार है। दुआ में याद रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ijaz Ansari को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़। ब्रेकफास्ट Recipe के लिए, yummy and tasty Recipe के लिए, क्विक एंड easy Recipes के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए।